सुप्रभात, आदाब, नमस्कार। तारीख तीस अक्टूबर, दिन रविवार। आप सभी दर्शकों को छठ महापर्व की हार्दिक बधाई। bhadohi जिले की खबरों को लेकर हाजिर हूं मैं नसीर कुरैशी। satyamnews की फटाफट खबरों की शुरुआत करते हैं इस अहम व बड़ी खबर से। औराई दुर्गा पूजा पंडाल अग्निकांड में झुलसी एक और श्रद्धालु महिला की शनिवार को मौत हो गई है। अब पूजा पंडाल अग्निकांड में मरने वालों की संख्या सत्रह पहुंच गई है। औराई निवासी इंद्रावती देवी का इलाज वाराणसी में चल रहा था। इलाज के दौरान ही श्रद्धालु महिला इंद्रावती देवी की मौत हो गई। कुछ दिन पहले उनके पति की भी मौत हो गई थी। इसी अग्निकांड में पति शिवपूजन झुलस गए थे। इंद्रावती देवी की मौत से परिजनों में कोहराम मच गया। सत्तर वर्षीय इंद्रावती देवी पैंसठ प्रतिशत झुलसी थी और उनका इलाज वाराणसी में चल रहा था। इलाज के दौरान इंद्रावती देवी की मौत हो गई है। bhadohi शहर के चौरी रोड रेवड़ा फाटक के बूम को कंटेनर ने टक्कर मारकर क्षतिग्रस्त कर दिया है। गेटमैन की सूचना पर पहुंची रेलवे पुलिस ने कंटेनर को कब्जे में ले लिया। मौका देख चालक कंटेनर छोड़कर फरार हो गया। शनिवार की दोपहर एक बजे रामरायपुर की तरफ से एक डाक पार्सल का कंटेनर bhadohi चौरी रोड की तरफ आ रहा था। कंटेनर की रफ्तार तेज थी। रेलवे फाटक खुला हुआ था। अचानक कंटेनर बेकाबू हो गया और फाटक के बूम में जोरदार टक्कर मार दी, जिससे रेवड़ा फाटक का बूम क्षतिग्रस्त हो गया। हादसे से वहां खड़े लोगों में हड़कंप मच गया। चालक कंटेनर छोड़कर फरार हो गया। सूचना पर पहुंची रेलवे पुलिस ने कंटेनर को कब्जे में ले लिया था। काफी देर तक सिकड़े के सहारे ट्रेन को पास कराया जा रहा था। जहां पहुंचे कारीगरों ने क्षतिग्रस्त बूम को ठीक किया। सुरियामा थाना इलाके के कलिंजरा रोड पर जोधापुर दानूपुर के समीप एक सड़क हादसे में अभोली ब्लॉक में तैनात लघु सिंचाई के जे ई दिनेश यादव सहित तीन लोग घायल हो गए हैं। बताया जाता है कि जे ई अभोली ब्लॉक से अपने घर बाइक से हड़िया जा रहे थे। जैसे ही कलिंजरा रोड के जोधापुर दानूपुर के संजय नगर के समीप पहुंचे, तभी सामने से आ रही एक बाइक ने टक्कर मार दी। इस हादसे में जहां जे ई दिनेश यादव गंभीर रूप से घायल हो गए, वहीं दूसरी बाइक पर सवार अभोली ब्लॉक के फत्तूपुर ब्रह्मणान निवासी डॉक्टर बनवासी व राजेश बनवासी घायल हो गए हैं। सभी घायलों का उपचार अलग अलग अस्पतालों में कराया जा रहा है। राजेश व डॉक्टर बनवासी की हालत गंभीर बनी हुई है।
गोपीगंज कोतवाली इलाके के प्रयागदासपुर के भीमपुर गांव में रामधारी यादव के रिहायशी मढ़े में रात में अचानक आग लग गई। अबूझ हाल में लगी आग से रिहायशी मढ़े में रखा छह कुंतल गेहूं, चार कुंतल चावल, एल ई डी टीवी, साइकिल, कुर्सी सहित गृहस्थी का सामान जलकर राख हो गया है। भीमपुर गांव निवासी रामधारी यादव के मढ़े में लगी आग को ग्रामीणों ने भारी मशक्कत के बाद काबू पाया। आग लगने से गांव में रात को अफरा तफरी फैल गई थी। सूचना पर पहुंची गोपीगंज पुलिस जांच पड़ताल कर कार्रवाई में जुटी हुई है। रामधारी यादव के मुताबिक आग लगी की इस घटना में उनका लगभग पचास हजार रुपए का सामान जलकर नुकसान हुआ है। मोड़ करियाव मार्ग के मकनपुर तिरमोहानी पहलवान वीर बाबा के समीप शनिवार को एक बड़ा हादसा हुआ है। bhadohi शहर के पिपरिस निवासी साइकिल सवार सुभाष यादव बस की चपेट में आ गया और गंभीर रूप से घायल हो गया। आक्रोशित ग्रामीणों ने डग्गा मार बस चालक के खिलाफ चक्का जाम कर दिया। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और समझा बुझाकर जाम को समाप्त कराया। साइकिल सवार युवक सुभाष यादव की हालत गंभीर बताई गई है। पिपरिस गांव निवासी सुभाष यादव करियाव के मकनपुर साइकिल से अपने ननिहाल गया हुआ था। लौटते समय करियाव रोड मकनपुर तिरमोहानी पहलवान वीर बाबा के पास सवारियों से भरी बस की चपेट में आ गया। सूचना मिलते ही युवक के परिजन मौके पर पहुंच गए थे। घायल युवक को एम बी एस bhadohi लाया गया, जहां से डॉक्टरों ने वाराणसी के लिए रेफर कर दिया। बस की चपेट में आने से युवक की हालत गंभीर बताई गई है। बस को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया है। सुरियावा थाना इलाके के सदैवपुर गांव के तालाब पर किए गए वृक्षारोपण के तहत पेड़ को कुछ लोग दबंगई के बल पर काटकर उठा ले गए थे, जिसमें कई पेड़ शीशम व बबूल के शामिल थे। सदैवपुर निवासी विनोद कुमार शुक्ला की तहरीर पर सुरियावा पुलिस ने सुरियावा के ही सदैवपुर निवासी अवधेश कुमार शुक्ला, विभूति नारायण शुक्ला व धर्मराज गौतम के खिलाफ भारतीय वन अधिनियम की धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है। तालाब पर लगे इन पेड़ों को अवैध ढंग से दबंगों ने काटा था। जांच के लिए मौके पर टीम भी पहुंची थी। कटे हुए पेड़ की जड़ें भी पाई गई हैं। डी एम गौरांग राठी के आदेश पर bhadohi शहर के पिपरिस सुंदरपुर कुष्ठ बस्ती में कैंप का आयोजन किया गया था। आपको बता दें कि दीपावली की पूर्व संध्या पर डी एम गौरांग राठी सुंदरपुर कुष्ठ बस्ती में पहुंचे थे, जहां कुष्ठ बस्ती के लोगों ने डी एम से गुहार लगाते हुए योजनाओं का लाभ दिलाए जाने की मांग की थी। डी एम के आदेश के बाद शनिवार को कुष्ठ बस्ती में शासन की तमाम योजनाओं का कैंप लगाया गया था। इस कैंप का शुभारंभ एस डी एम bhadohi चंद्रशेखर ने फीता काटकर किया है। कैंप में स्वास्थ्य, शिक्षा, आवास, पेंशन, पुष्टाहार, पेयजल, विद्युत विभाग, श्रमिक कल्याण जैसे तमाम विभागों द्वारा कैंप लगाए गए थे और कुष्ठ बस्ती के लोगों को तमाम योजनाओं के बारे में जागरूक किया गया है।
चोर उचक्को बदमाशों पर सुरियावां पुलिस का चाबुक लगातार जारी है। सुरियावां पुलिस को एक और बड़ी कामयाबी हाथ लगी है, जहां बाइक सवार महिला का पर्स छीनकर भागने वाले उचक्कों को पुलिस ने गिरफ्तार करते हुए छिनैती के सामानों को भी बरामद कर लिया है। आपको बता दें कि ज्ञानपुर के नंदापुर कावल निवासी संदीप बिंद अपनी बुआ को सुरियावां से लेकर घर जा रहा था। मेढ़ी गांव के समीप बाइक सवार उचक्कों ने महिला का पर्स छीनकर भाग गए थे। सुरियावां पुलिस ने इस मामले का खुलासा करते हुए वारी निवासी पंडा शर्मा व विनय कुमार बिंद को गिरफ्तार करते हुए उस पर्स को भी बरामद कर लिया है, जिसमें नकदी, आभूषण व मोबाइल मौजूद था। आरोपियों को गिरफ्तार कर सुरियावां पुलिस ने जेल के लिए रवाना कर दिया है। छठ महापर्व को लेकर bhadohi जिले में काफी उत्साह देखा जा रहा है। गंगा घाटों पर बैरिकेडिंग कर तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। आज रविवार से छठ महापर्व की शुरुआत हो रही है, जिसकी तैयारियों को लेकर गंगा घाटों का अधिकारियों ने जायजा लिया है। शनिवार को एस डी एम ज्ञानपुर अश्वनी कुमार पांडे व गोपीगंज इंस्पेक्टर सदानंद सिंह ने गंगा घाटों पर पहुंचकर सुरक्षा व्यवस्था सहित तैयारियों का जायजा लिया है। इसी तरह छठ पर्व को लेकर bhadohi जिले की बाजारों में काफी रौनक देखी जा रही है। जिले की बाजारों में फल, दौरी, गन्ना सहित पूजा सामग्रियों की दुकानें सज गई हैं। छठ पर्व को लेकर bhadohi जनपद पुलिस व खुफिया विभाग पूरी तरह मुस्तैद है। bhadohi शहर कोतवाली इलाके के bhadohi सुरियावां मार्ग नयपुर कॉलोनी के समीप दुर्गागंज के मसूदी निवासी बाइक सवार पन्ना लाल व उनकी पत्नी उर्मिला देवी एक सड़क हादसे में घायल हो गई हैं। दुर्गागंज के मसूदी निवासी पन्ना लाल अपनी पत्नी को लेकर बाइक से bhadohi दवा लेने जा रहे थे, तभी नयपुर कॉलोनी के समीप अचानक एक साइकिल सामने आ गई। साइकिल सवार को बचाने के चक्कर में bhadohi से सुरियावां जा रही एक तेज रफ्तार बाइक से पन्नालाल की बाइक टकरा गई। हादसे में पति पत्नी घायल हो गए। सूचना पर पहुंची सरकारी एम्बुलेंस से घायल पति पत्नी को महाराजा बलवंत सिंह राजकीय अस्पताल में भर्ती कराया गया। टक्कर मारने वाला बाइक चालक फरार हो गया था। bhadohi शहर के सुरियावां मार्ग नयपुर कॉलोनी के समीप यह हादसा हुआ है। गांव में आठ फीट लंबा अजगर दिखाई पड़ने पर हड़कंप मच गया। मामला डीग विकास खंड के कोइरौना थाना अंतर्गत खरगापुर गांव का है। शनिवार की शाम चार बजे गांव के मानिक चंद त्रिपाठी के घर के पीछे एक पेड़ पर भारी भरकम लगभग आठ फीट अजगर चढ़ता दिखाई पड़ा। पेड़ पर चढ़ रहे अजगर को देख एक किशोर ने शोर मचाना शुरू कर दिया। बस क्या था, देखते ही देखते खरगापुर गांव में लोगों की भारी भीड़ जमा हो गई और हड़कंप मच गया। ग्रामीणों ने इसकी जानकारी यू पी डायल एक सौ बारह पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने वन विभाग को जानकारी दी। मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम ने लगभग चार घंटे के अथक प्रयास के बाद अजगर को पकड़कर अपने कब्जे में ले लिया।
और वन विभाग की टीम अजगर को लेकर चली गई। तब जाकर ग्रामीणों ने राहत की सांस ली। उस थाना इलाके के सुभाष नगर कलीपुर गांव में सड़क पार कर रही शांति देवी नामक पैंतालीस वर्षीय महिला को तेज रफ्तार एक बाइक ने टक्कर मार दी। हादसे में जहां महिला गंभीर रूप से घायल हो गई, वहीं बाइक चालक फरार हो गया। बताया जाता है कि शनिवार की देर शाम कलीपुर निवासी शांति देवी सड़क पार कर रही थी, तभी बाइक ने टक्कर मार दी। घायल महिला को उपचार के लिए जिला अस्पताल ज्ञानपुर लाया गया था। प्राथमिक उपचार करने के बाद डॉक्टरों ने रेफर कर दिया। Durgaganj इलाके के सराय कंसराय बजहाडी का तीन दिवसीय रामलीला का मंचन भव्य मेले के साथ संपन्न हो गया। सराय कंसराय के बजहाडी के तीन दिवसीय मेले के शनिवार की रात आखिरी दिन कृष्ण सुदामा मित्रता का मंचन किया गया। रामलीला में बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंचे थे। रामलीला का मंचन गांव के ही कलाकारों द्वारा प्रस्तुत किया गया। मेला देर रात तक चलता रहा। सुरक्षा व्यवस्था को लेकर मेले में पुलिस मुस्तैद रही। सत्ताईस अक्टूबर को रामलीला का मंचन का शुभारंभ किया गया था। तीन दिवसीय रामलीला शनिवार को भव्य मेले के साथ संपन्न हो गया। मेले को सकुशल संपन्न कराने में मंगला प्रसाद उपाध्याय, त्रिभुवन नाथ उपाध्याय, मनीलाल दुबे, बी डी सी विपिन पांडे आदि लोग मौजूद रहे। विद्युत विभाग के मनमानी के खिलाफ सुरियामा ब्लॉक के सियरहा ग्राम सभा के नई बस्ती गांव के ग्रामीणों ने प्रदर्शन किया है। प्रदर्शन करते हुए कुर्बान अली, इलियास, रहमान, अबरार, हनीफ, हुसैन, आसिफ का कहना है कि गांव में अचानक विद्युत विभाग की चेकिंग टीम पहुंची और बगैर जांच पड़ताल किए बस्ती के दर्जनों से अधिक लोगों का कनेक्शन काट दिया गया। ग्रामीणों का कहना है कि उनका विद्युत बकाया भी नहीं है, बावजूद विभाग के अधिकारियों ने कनेक्शन काट दिया है। पंद्रह दिन से बस्ती का कई घर अंधेरे में है। विद्युत विभाग के उच्च अधिकारियों से शिकायत भी की गई, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। विद्युत विभाग के मनमानी के खिलाफ ग्रामीणों ने प्रदर्शन करते हुए गांव की विद्युत आपूर्ति चालू कराए जाने की मांग की है। कांग्रेस पार्टी के प्रांतीय उपाध्यक्ष व पूर्व मंत्री अजय राय शनिवार को bhadohi पहुंचे। वाराणसी से bhadohi पहुंचे अजय राय का पार्टी के कार्यकर्ताओं ने औराई व गोपीगंज चौराहे पर गाजे बाजे के साथ भव्य स्वागत किया। कांग्रेसियों ने औराई दुर्गा पूजा पंडाल अग्निकांड के मृतक व पीड़ितों के परिजनों से मुलाकात की और हर संभव मदद किए जाने का भरोसा दिलाया। प्रांतीय अध्यक्ष अजय राय ज्ञानपुर स्थित जिला कांग्रेस कमेटी कार्यालय पर पहुंचे थे और एक प्रेस वार्ता के दौरान केंद्र व प्रदेश सरकार पर जमकर निशाना साधा। bhadohi जिले के कालीन उद्योग पर भी चर्चा की, साथ ही घायलों व मृतक परिवारों को प्रदेश सरकार से मुआवजा दिए जाने की मांग की है। इस मौके पर जिला अध्यक्ष राजन दुबे, bhadohi ब्लॉक अध्यक्ष अवधेश शुक्ला सहित प्रेम बिहारी उपाध्याय, रमेश दुबे, नाजिम अली आदि मौजूद रहे।
अधिकारियों की लापरवाही व भ्रष्टाचार का जीता जागता सबूत देखना है तो आप इस तस्वीर को गौर से देखिए। यह तस्वीर है गोपीगंज के कृषि उत्पादन मंडी में बने आधुनिक शौचालय की। लोकार्पण से पहले ही आधुनिक शौचालय खंडहर के रूप में तब्दील हो चुका है। आधुनिक शौचालय का दरवाजा, खिड़की, प्लास्टर, टाइल्स व कमोड लोकार्पण से पहले ही क्षतिग्रस्त हो गया है। मंडी में आने वाले लोग खुले में शौच जाने के लिए मजबूर हैं। लाखों रुपए की लागत से तैयार किया गया यह आधुनिक शौचालय गोपीगंज को मुंह चिढ़ा रहा है। अब यह जिम्मेदार अधिकारियों की लापरवाही नहीं तो और क्या है। bhadohi तहसील इलाके के सुरियावा ब्लॉक अंतर्गत चकचंदा गांव में एक दिव्यांग गरीब भूमिहीन पात्र के साथ हल्का लेखपाल व सचिव ने भद्दा मजाक किया है। चंद रुपयों के लालच में दिव्यांग दलित विजय कुमार का अंत्योदय राशन कार्ड निरस्त करते हुए एक ऊंची जात के अपात्र व्यक्ति को अंत्योदय राशन कार्ड जारी कर दिया गया है। गरीब दिव्यांग विजय कुमार डी एम दरबार पहुंचा और एक शिकायती पत्र देते हुए मामले की जांच कराते हुए सचिव और लेखपाल के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। कहा कि उसका अंत्योदय राशन कार्ड चंद रुपए के लालच में हल्का लेखपाल व सचिव ने निरस्त कर ऐसे अपात्र व्यक्ति को जारी कर दिया जिसके पास आलीशान मकान, चार पहिया वाहन व जमीन जायदाद है। दिव्यांग दलित विजय कुमार ने डी एम से इंसाफ की गुहार लगाई है। गोपीगंज ककराही खेल मैदान में आयोजित ब्लॉक स्तरीय खेलकूद प्रतियोगिता में छात्र छात्राओं ने अपनी प्रतिभा दिखाई है। सत्रह न्याय पंचायत के एक सौ चौरासी परिषदीय विद्यालयों के बच्चों ने ककराही खेल मैदान में ब्लॉक स्तरीय खेलकूद प्रतियोगिता में पहुंचकर अपना दमखम दिखाया है। खेलकूद प्रतियोगिता का शुभारंभ खंड शिक्षा अधिकारी आशीष मिश्रा ने मां सरस्वती के चित्र पर माल्यार्पण व दीप प्रज्वलित कर किया है। साथ ही विद्यालय की छात्राओं ने सरस्वती व स्वागत गीत गाकर लोगों को मंत्र मुग्ध कर दिया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि रहे खंड शिक्षा अधिकारी को शिक्षकों ने माल्यार्पण कर स्वागत किया है। इस खेलकूद प्रतियोगिता में सौ और दो सौ मीटर की दौड़, खो खो, कबड्डी, गोला फेंक जैसे खेलों का आयोजन किया गया। इस मौके पर नरेंद्र कुमार मिश्रा, शैलेंद्र पाठक, दिलीप शुक्ला, नवीन मिश्रा आदि मौजूद रहे। गोपीगंज नगर के राष्ट्रीय राजमार्ग पड़ाव के समीप एक तेज रफ्तार कार ने बाइक सवार को टक्कर मार दी है। हादसे में ज्ञानपुर महरबा अजयपुर निवासी रमेश सिंह नामक बाइक सवार गंभीर रूप से घायल हो गया। रमेश सिंह एक अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए रामपुर गंगा घाट गए हुए थे। लौटते समय पड़ाव के समीप प्रयागराज से आ रही एक कार ने बाइक में टक्कर मार दी। हालांकि कार सवार खुद घायल बाइक चालक को लेकर सी एच सी गोपीगंज पहुंचा था और उपचार के लिए भर्ती कराया।
गोपीगंज नगर के मिर्जापुर रोड के एक लान में मधुर मिलन कार्यक्रम के तहत सम्मान समारोह का आयोजन किया गया था। इस कार्यक्रम के आयोजक सभासद डॉक्टर आनंद कुमार गुप्ता रहे। मुख्य अतिथि के रूप में चेयरमैन गोपीगंज प्रहलाद दास गुप्ता पहुंचे थे। मधुर मिलन सम्मान समारोह में नगर पालिका परिषद गोपीगंज के पूर्व सभासद व समाज सेवियों को अंग वस्त्रम भेंट किया गया और माल्यार्पण कर उनका स्वागत किया गया और पूर्व सभासदों के कार्यकाल की भी लोगों ने प्रशंसा की। दीपावली पर्व को लेकर यह सम्मान समारोह आयोजित किया गया था। इस मौके पर कृपाल पांडे, गुड्डू अग्रवाल, घनश्याम दास गुप्ता, डॉक्टर रत्नेश पांडे आदि मौजूद रहे। कार्यक्रम का संचालन पूर्व सभासद आशीष मुदनमाल ने किया। देश प्रदेश की खबरों के लिए पढ़ते रहिए सत्यम न्यूज अखबार व bhadohi जिले की खबरों के लिए देखते रहिए Satyam news web T V. Satyam news के अखबार व WEB TV में खबर देने के लिए आप हमें फोन कर सकते हैं। इसके लिए हम लगातार चैनल पर नंबर फ्लैश कर रहे हैं, या फिर आप सत्यम न्यूज सिटी कार्यालय bhadohi शहर के चौरी रोड बूढ़ा पट्टी में आकर मिल सकते हैं। आपका दिन मंगलमय हो। इसी के साथ अब नसीर कुरैशी को दीजिए इजाजत। नमस्कार, आदाब।
ताज़ा खबरों के लिए सत्यम न्यूज़ को सब्सक्राइब करें।